Hello and welcome to Let's Crack UPSC CSE. My name is Pratik Nayak, Unacademy का टॉप एजुकेटर। आपके साथ जुड़ रहा हूँ एनसीईआरटी की सीरीज़ का रिवीजन करवाने के लिए, या मैं कहूँगा कि फाउंडेशन करवाने के लिए, जहाँ पे हम लोग पिछले क्लास के अंदर बुद्धिज़्म के ऊपर डिस्कस कर रहे थे। आज वही टॉपिक्स को कंटिन्यू करेंगे और मोस्ट प्रॉब्ली बुद्धिज़्म के अंतर्गत जो बुद्धिस्ट architecture का जो टॉपिक है उसको कंक्लूड भी करेंगे। तो आप सबका स्वागत है मेरे बहुत सारे प्यारे विद्यार्थी दोस्त जो ये प्लेटफॉर्म के ऊपर जुड़ रहे हैं पहली दफ़ा से, उनको थोड़ा बहुत मेरे बारे में परिचय दे देता हूँ। I been teaching since last eight years and history, art and culture is my forte. G S से लेके पूरी की पूरी फाउंडेशन की जो तैयारी है वो सब मैं यहाँ पे करवाता हूँ। And I teach history and art and culture from the optional and also the G S point of view. And based on my understanding of the subject मैं आपके साथ यहाँ पे एनसीईआरटी की सीरीज़ को कंटिन्यू करवा रहा हूँ। स्टैंडर्ड ट्वेल्थ की themes in Indian history part one को हम लोग डिस्कस कर रहे हैं। तो we have been discussing a session on the themes in Indian history, और मैं आपको ये बताने की कोशिश कर रहा था कि किस तरह से भारत के अंदर इनफैक्ट बुद्धिज़्म का डेवलपमेंट हुआ और बुद्धिस्ट architecture की कहानी चलती है, है ना। तो आप में से जो भी विद्यार्थी है उन लोग को पिछले क्लास के अंतर्गत बुद्धिज़्म की कहानी पता होगी, और अगर उन्होंने इनफैक्ट टॉपिक को पढ़ा है तो रिवीजन के तहत बुद्धिज़्म को समझ भी लिया होगा सर, है ना। तो बट एक क्विक रिवीजन देख लेते हैं कि किस तरह से बुद्ध की लाइफस्टाइल रही है और बुद्ध की लाइफ जर्नी कैसे रहती है, है ना। तो 568 बीसी में उनका जन्म होता है। कहाँ पे जन्म होता है? लुम्बिनी के अंदर इनका जन्म होगा सर, और यहाँ से इनका जीवन चलने की शुरुआत होगी। Lumbini became a very important place in Buddhism. उसके बाद हमने देखने की कोशिश की कि करीबन 29 साल की उम्र में उन्होंने संसार छोड़ दिया। इसी को ही महाभिनिष्क्रम कहते हैं। This Mahabhinishkramana is actually highlighted in the form of the architecture और एक सिंबल के रूप में दर्शाया गया है, घोड़े के रूप में। उसके बाद आप देखोगे तो 35 साल की उम्र में बुद्धा अटेन एनलाइटनमेंट। तो ये एनलाइटनमेंट को अंतर्गत हमको पता चलता है कि गया के अंदर जब उनको एनलाइटनमेंट हुआ तो बुद्ध ने इनफैक्ट बोधि ट्री के नीचे एनलाइटनमेंट प्राप्त किया, और इसी के कारण बोधि ट्री का आपका इंपॉर्टेंस दिखेगा in Buddhism in the form of the in fact है ना बुद्धिज्म। इसी को ही निर्वाण के रूप में पहचाना गया है। This is called as nirvana. उसके बाद आप समझने की कोशिश करोगे तो करीबन 80 इयर्स तक आगे अपने जीवन को जीते रहेंगे। एंड जब उनका मृत्यु हुआ, डेथ होता है सर, है ना, तो वो ईयर था, वो था करीबन 483 बीसी या 494 बीसी या 487 बीसी, अलग अलग साल है बट उसके ऊपर मैं नहीं जाऊंगा। बट we had discuss कि ये जो है कुशीनगर के अंदर होता है और उनके मृत्यु को ही बेसिकली आप देखोगे तो स्तूप के रूप में दर्शाया गया है। तो पिछले क्लास के अंदर मैंने आपको स्तूप architecture के बारे में पूरा चीज़ें पढ़ा दी है और बताने की कोशिश की थी कि स्तूप का इंपॉर्टेंस क्या है और बुद्धिज़्म के अंतर्गत बुद्ध के विचार जो थे वो कैसे आगे कंटिन्यू किए जाते हैं। तो बुद्ध के मृत्यु के बाद after the death of Buddha we had discussed कि the teachings of Buddha were codified, the teachings of Buddha were codified into the Pali literature, है ना। तो पाली के अंदर किताबें बनती हैं, तीन किताबें बनती है। विनय पिटक, याद आया कि नहीं है आपको? विनय के साथ साथ दूसरी किताब बनती है सुत्त पिटक, और सुत्त के साथ साथ आप याद करोगे तो तीसरी किताब बनती है अभिधम्म पिटक, है ना। तो we had discussed all the three books in the previous sessions और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि स्तूप बिल्डिंग का डेवलपमेंट क्या है। ये स्तूप के अंतर्गत इनफैक्ट बहुत सारे कल्चरल ट्रेडिशंस बनेंगे और कल्चरल ट्रेडिशंस के तहत हमने आपको बताया था कि किस तरह के आर्ट फॉर्म्स को यहाँ पे डेवलप किया गया है सर, ठीक है। तो आज हम लोग उसी को ही कंटिन्यू करेंगे और आखिर के अंदर सेशन के अंदर देखने की कोशिश करेंगे कि भारत में कहाँ कहाँ स्तूप बन के तो आए। स्तूप के साथ साथ हम लोग ये भी देखेंगे कि बुद्धिज्म के अंतर्गत फिर संप्रदाय बनते हैं, डिफरेंट डिफरेंट सेक्ट्स उमड़ के आती है। और ये संप्रदायों के अंतर्गत आप समझने की कोशिश करोगे तो दो संप्रदाय बहुत पॉपुलर होंगे, एक महायान संप्रदाय होगा और दूसरा हीनयान संप्रदाय होगा सर, ठीक है। तो आज मैं आपको बुद्धिज्म के संप्रदायों के बारे में भी डिस्कस करने वाला वाला हूँ और मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों के बीच में अंतर क्या है, what is the fundamental difference between the two. In fact Mahayana किसमें मानता है, हीनयान किसमें मानता है, ये सब भी बहुत इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आ सकते हैं। खैर उसके पहले मैं आपको इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट करना चाहता हूँ कि आप अगर आप अनअकैडमी के ऊपर जुड़ना चाहते हो तो अभी बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी आपके लिए है, क्योंकि अगर आप तैयारी कर रहे हो यहाँ UPSC के फाउंडेशन की तो एनसीईआरटी तो यहाँ हो जाएगी, पर एनसीईआरटी के अपग्रेडेड वर्जन में भी आपको जाना पड़ेगा। आजकल जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं इसके अंदर आपको एक्सपर्ट गाइडेंस होने की बहुत आवश्यकता है, आपको एक मेंटर होने की बहुत आवश्यकता है, क्योंकि जो चीज़ आप 200 आवर्स में बाहर करोगे वो चीज़ हम शायद 20-40 आवर्स के अंदर कंसोलिडेट करवे with right approach and right direction आप करवा सकते हैं। तो आपको मोस्ट वेलकम करना चाहूँगा हमारे अनअकैडमी के कोर्सेज के ऊपर। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। If you can no if you are not taken the subscription, you can take the subscription by using this discount code PNLIVE. In fact अभी ऑप्शनल का कोर्स मेरा लॉन्च किया गया है। I am already learning a course on the general studies, modern history, और मेरे और भी कोर्सेज आपको प्लेटफॉर्म के ऊपर मिलते रहेंगे। इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर्स की पूरी की पूरी यहाँ पे टीम है, इसमें मैं भी हूँ and I also teach history, art and culture. In fact subscription लेने के लिए सबसे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए मैं बता सकता हूँ वो होगा कि आप हमारी स्कॉलरशिप एग्जाम को पार्टिसिपेट कीजिए। एवरी संडे हम लोग है ना यहाँ पे स्कॉलरशिप एग्जाम लेते हैं जिसे हम लोग कहते हैं कॉम्बैट। तो 60 मिनट्स के अंदर 56 क्वेश्चंस आपको अटेम्प्ट करने होते हैं and after attempting combat you will be able to get the subscription if you are getting good rank, है ना। तो आपको टॉप थ्री रैंक मिलेगा तो आपको अनअकैडमी की तरफ से सब्सक्रिप्शन मिल जाएगा सर, है ना। तो हर एक संडे होता है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी लिंक अवेलेबल है। कॉम्बैट में ज्वाइन करने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, ये कोड को यूज़ करना है PNLIVE को सर, है ना। तो आप इसको भी ज्वाइन कर सकते हो, बाकी हमारे बैचेस ज्वाइन कर सकते हो। सिक्सटी डेज़ का हमारा बैच अभी शुरू हुआ है, दो महीने का, आप इसको ज्वाइन कर सकते हो। फिफ्टीन थाउजेंड रुपीज़ ही फीस है, रिविजन के लिए बहुत काम में आ सकता है। इनफैक्ट अट्ठाईस तारीख तक, मतलब हार्डली अ डे और टू इज लेफ्ट, आप सब्सक्रिप्शन ले सकते हो। जीएस और ऑप्शनल दोनों का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन है ना। आपको यहाँ पे बहुत डिस्काउंट मिल रहा है क्योंकि 45% की फीस डिस्काउंट मिल रही है। इनफैक्ट आपको इसके अंदर से टेस्ट सीरीज भी कवर कराई जा रही है।
prelims, mains, optional सबकी टेस्ट सीरीज कवर करवाई जा रही है। टोटल कॉस्ट होता है फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। तो अगर आप कहीं ऑफलाइन में पढ़ रहे हो तो टेस्ट सीरीज का अलग से आपको फीस देनी पड़ती है। We at Unacademy make sure कि education remains affordable, education affordable हो, वो महंगा ना हो और बेसिकली आप उसको अच्छी तरह से अटेम्प्ट कर पाए और ज़्यादा कॉस्टली भी ना होना चाहिए। इसके लिए हम लोग आज की तारीख में आपको forty nine thousand six hundred eighty rupees में जीएस और ऑप्शनल इंक्लूडिंग टेस्ट सीरीज, और कितने टेस्ट है आप देखिए, twenty one is for the optional, उसके साथ साथ eighty test for the prelims and the mains examination. आप देखिए टोटल कितने हैं, पचास प्रीलिम्स के हैं, तीस मेंस के जनरल स्टडीज़ के हैं और इक्कीस पेपर ऑप्शनल के। मतलब इतनी कॉम्प्रिहेंसिव करने के बाद I don't see कि आपको और कुछ करने की आवश्यकता होगी सर, है ना। तो we have got some fantastic offers. आपको बुक सेट अवेलेबल करवाया जा रहा है, आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन मिलता है जहाँ पे आप एक डेडिकेटेड मेंटर के थ्रू तैयारी कर सकते हो। तो टीचर के रूप में तो मैं रहूंगा ही, बट अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लोगे तो आपको एक मेंटर अलॉट किया जाएगा बाय the Unacademy team, जो आपको हेल्प करेंगे इन योर प्रिपरेशन, है ना। तो स्ट्रक्चर्ड क्लासेस से लेके हर एक चीज़ आपको फायदे में हो सकती है। एक दो साल तीन साल का सब्सक्रिप्शन लीजिए, use this code PNLIVE, get the maximum out of it. मैं तो आपको वही सजेस्ट करूंगा। ऑप्शनल का अलग से सब्सक्रिप्शन लेना है तो ले सकते हैं, बट जीएस ऑप्शनल दोनों का कंबाइंड लोगे तो ज़्यादा फायदे में रहेगा आपको। अल्टीमेटली अलग अलग बैचेस को आप ज्वाइन कर पाओगे, इनफैक्ट हमारी फ्री की टेस्ट सीरीज में पार्टिसिपेट कर पाओगे, मेरे कोर्सेज को देख पाओगे। अभी जो जनरल स्टडीज़ का मैंने मॉडर्न history का कोर्स लेके आया हूँ और वी हैव जस्ट स्टार्टेड, ग्यारह अगस्त से ही हमने शुरू किया है, मतलब ज़्यादा टाइम इसमें नहीं हुआ है। आप इसको भी देख सकते हो, मेरी बैच कोर्स के अंदर ज्वाइन कर सकते हो मृणाल सर के साथ। I am associated with the batch course, है ना। तो आपको बहुत सारे अच्छे टीचर्स मिल जाते हैं एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर से, है ना। और कुछ नहीं करना है तो खाली फ्री क्लासेस देखना है, तो एप्लीकेशन में मेरी लिंक अवेलेबल है प्रोफाइल की, उसको फॉलो कर दीजिएगा। फॉलो करने के बाद आपको मैसेजेस मिलते रहेंगे जिसे हम लोग कहते हैं स्पेशल क्लास, है ना। तो ये स्पेशल क्लास का फ़ायदा क्या होता है, what is the significance of the special class? Special class का फ़ायदा ये है कि आप इसके अंदर ज्वाइन कर सकते हो स्पेशल क्लासेस में फ्री के अंदर। आपको यहाँ पे मेरी प्रोफाइल में रिकॉर्डेड स्पेशल क्लासेस मिल जाएंगे। मैंने कॉन्स्टिट्यूशनल history के ऊपर क्लासेस लिया हुआ है, मैंने अभी फिफ्टींथ अगस्त को दादा भाई नौरोजी के ऊपर एक सेशन लिया था। तो बहुत सारे फ्रीडम फाइटर्स से लेके अलग अलग लोगों की कहानी के ऊपर आपको स्पेशल क्लासेस मिलेंगे। इसके लिए भी आपको यही यूज़ करना है, ये कोड को यूज़ करना है, डिस्काउंट कोड को PNLIVE, and you can join the special class sessions as well. करिए, आगे चलते हैं। हम लोग डिस्कस कर रहे थे पिछले क्लास के अंदर सीरीज़ को और समझने की कोशिश कर रहे थे बुद्धिज़्म को सर, ठीक है। तो मैंने आपको पिछले क्लास में बुद्धिज़्म का स्तूप architecture के ऊपर पढ़ा दिया है सब कुछ। अब स्तूप कहाँ कहाँ बना है, एक तो सांची में बना, एक अमरावती में बना। इन दोनों के डिफरेंसेस है क्योंकि अमरावती का स्तूप बहुत प्लेन बनता है, सांची का स्तूप बहुत डिज़ाइनर बनता है, फिर शाहजी की डेयरी में अंदर बनता है। आप याद करिए स्तूप की प्रोमिनेंट लोकेशंस कहाँ कहाँ दिखती है हमको, है ना। तो ऐसे तो मल्टीपल लोकेशंस के ऊपर आपको स्तूप दिखेगा, बट आपको इनके डिफ्रेंसिएशंस पता होने चाहिए। एमपी में सांची के अंदर आपको एक जो स्तूप मिलता है और बरहौत के अंदर स्तूप मिलता है, ये जो स्तूप है इसकी इंपॉर्टेंस उसके सामने अगर आप Amravati के साथ कंपेयर करोगे तो आपको बहुत डिफ्रेंसिएशन दिखेगा। Amravati का स्तूप जो है वो हाईली डेकोरेटेड है। हाईली डेकोरेटेड का मतलब क्या है कि इसमें काफ़ी डेकोरेशन आपको दिखेगा सर, है ना। ये सातवाहन डायनेस्टी के समय पे आपको मिलती है। वेरस हमको क्या पता चल रहा है कि यहाँ पे सांची और भरौत के अंदर प्लेन डेकोरेशन है। प्लेन का मतलब है कि ज़्यादा इसमें चीज़ें नहीं है सर, ठीक है। उसी तौर के ऊपर आपको पेशावर के अंदर आपको दिखेगा। पेशावर के स्तूप का नाम क्या है? What is the name of the Peshawar stupa? इसको हम लोग कहते हैं शाह जी की डेरी, है ना। याद रखेगा, क्वेश्चन आ सकता है कि ये शाह जी की डेरी कहाँ पे आई हुई है। दे विल आस्क यू कि where is the location of Shah ji की डोरी। तो आप लोग उस टाइम पे है ना गरबा करने की शुरुआत कर दोगे, है ना। तो ये पेशावर के अंदर है, कनिष्क के द्वारा बनता है और इसमें भी आपको डेकोरेशन दिखता है। Even in the period of Kanishka, ये पोस्ट मौर्यन राजा था अगर आपको याद होगा तो उसमें भी आपको डेकोरेशन मिल जाता है। अब ये तो थी स्तूप की कहानी। अब इसके ऊपर से upsc ने क्वेश्चन भी पूछा है, तो अगर आपको याद होगा तो पिछले क्लास के अंदर हम लोग ये क्वेश्चन की बात कर रहे थे और स्तूप ट्रेडिशंस के अंतर्गत मैंने आपको क्वेश्चंस भी करवाए थे सर, ठीक है। तो let us go to the question first of all, क्योंकि वो क्वेश्चन के सेंट्रिक आज हम लोग चर्चा करेंगे और फिर बुद्धिज्म में संप्रदायों के ऊपर चर्चा करेंगे। बताऊंगा कि कौन से कौन से संप्रदाय बुद्धिज्म में उभर के आए, which sect emerge in Buddhism, और ये संप्रदायों का क्या महत्व है, इनकी क्या प्रासंगिकता है, उन सब के ऊपर हम लोग आज डिस्कस करेंगे। अब देखिए क्या होता है, व्हाट इज हैपनिंग सर, है ना। तो आपको क्वेश्चन स्तूप के ऊपर ऑलरेडी पूछा गया है, they have already asked you. मैंने आपको कल के क्लास में स्तूप की स्टोरीज के बारे में पढ़ा दिया था कि क्या क्या स्टोरीज है, पॉपुलर ट्रेडिशंस आ रहे हैं सर, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या पूछा गया था, the question was asked in such a way that आपको डायरेक्टली क्वेश्चन के अंदर बोला गया है कि early Buddha stupa art while depicting the folk motifs and narratives successfully expounds the Buddhist ideals. तो बुद्ध के अंदर जो स्तूप आर्ट बनता है उसमें फोक मोटिव को इंक्लूड किया गया है, उसके साथ साथ नैरेटिव्स को। नैरेटिव्स का मतलब क्या है कि बुद्ध के जो भी टीचिंग्स है वो सब, या उनकी जो स्टोरीज है, जातक कथा है वो, और तीसरा बुद्धिस्ट आइडियल्स को इंक्लूड किया गया है सर, ठीक है। तो ये प्रश्नों को इल्यूसिडेट करना है, ये क्वेश्चन को आपको अगर इल्यूसिडेट करना है मतलब इसको आपको लेंथ वाइज एक्सप्लेन करना है, कैसे करोगे सर, ठीक है। तो जैसे अभी मैं आपको इल्यूसिडेट कर रहा हूँ, I am elucidating this lecture, है ना, तो वही चीज़ आपको यहाँ से हाईलाइट करवानी है, कैसे करोगे उसके ऊपर थोड़ी चर्चा करते हैं। अब जैसे इस प्रकार का क्वेश्चन आएगा, आज मैं डायरेक्टली आपको उसका मॉडल आंसर दे रहा हूँ, तो इसमें आप तो इमेज बनवा सकते हो, you can form a image as well sir, है ना। आप उसका एक फोटोग्राफ, मतलब क्या है, पेंसिल से एक स्केच बन सकता है या पेन से स्केच बन सकता है, जैसे आपकी समय और जगह की आवश्यकता होती है सर, ठीक है। तो पहले तो आप इंट्रोडक्शन लिखोगे, ओरिजिन ऑफ बुद्धिज्म लिखोगे, आप बुद्धिज्म के सिम्बॉल्स लिखोगे, स्तूप के आर्ट फॉर्म के ऊपर हाईलाइट करोगे सर, है ना, इनका क्या महत्व है, इनकी क्या प्रासंगिकता है, वो सब पॉइंट्स को आप देखोगे और इसके अंतर्गत आप बुद्धिज्म के अंदर जो स्तूप आर्ट है उसको आप हाईलाइट करोगे, है ना, कि बुद्धिज्म का ओरिजिन कैसे हुआ, कौन से कौन से सिम्बॉल्स के रूप में, क्योंकि स्तूप जो है वो सिम्बॉल का ही पार्ट है सर, ठीक है। फिर स्तूप का महत्व क्या है, वो मृत्यु को दर्शाता है, वो सब आप इंट्रोडक्शन में लिख सकते हो। फिर बॉडी पार्ट के अंदर आपको लिखना है कि भाई फोक मोटिव क्या क्या आए थे। फोक मोटिव मतलब जो हमने कल देखे थे सर, है ना। तो उसमें सांप की इमेजेस मिल रही है, हाथी की इमेजेस मिल रही है, याद आया कि नहीं है आपको सर, है ना। उसको आप लिख सकते हो। बुद्धिस्ट आइडियल्स को कैसे नरेट किया गया है सर, ठीक है। तो all this things can be highlighted, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो आप लिखोगे कि स्तूप का निर्माण कैसे हुआ है फर्स्ट पैराग्राफ के अंतर्गत, है ना। तो it is based on the Prakrit word thupa. Thupa का मतलब ही स्तूप होता है। कहाँ पे पता चलता है? महापरिनिर्वाण सूत्र के अंदर सर, ठीक है। So it is part of the early Buddhist stupa art where the stupa was constructed after the death of Buddha. उसके अंदर फिर आप हाईलाइट करोगे करीबन आठ जगह के ऊपर स्तूप बनते हैं, राजगिरी, वैशाली, कपिलावस्तु, इन सब के बारे में हमने पिछले क्लास के अंदर डिस्कस किया था। और मैंने आपको बताने की कोशिश की थी कि जहाँ पे आप फोकस करते हो, जहाँ पे इनफैक्ट एक व्यक्ति को दफनाया जाता है सर, ठीक है। तो relics were buried at significant crossroads of the stupa and the stupas were raised on them for the people to pay respect by venerating them. तो लोग यहाँ पे आके वेनरेट करते थे, यहाँ से स्तूप ट्रेडिशंस की शुरुआत हो गई सर, ठीक है। उसके बाद आप स्तूप के अंतर्गत क्या लिखने की शुरुआत करोगे, आप लिखोगे कि later on as the development took place that art forms of the folk stories were added, got patronized by the Mauryan and the Satavahana dynasty. तो धीरे धीरे जैसे स्तूप ट्रेडिशंस का आगे डेवलपमेंट होना शुरू हुआ तो इसमें और बहुत सारे एडिशंस होने की शुरुआत होती है। Also the size of the stupa got increase which reflected the Buddhist ideals in an effective way. Buddha के जो स्तूप थे उनकी साइज बहुत बढ़ जाती है सर, ठीक है। Sanchi, Bharhut, Amravati were the stupas that were constructed in the early part of the stupa building activities and over a period of time folk stories were highlighted. अब कौन सी कौन सी फोक मोटिव आपको दिखती है, तो सांची के स्तूप में आपको बहुत सारी फोक मोटिव दिखेगी। In the Sanchi stupa you will find multiple folk motif can be seen. In fact आप सांची के स्तूप को देखो तो कल के क्लास के अंदर मैंने बताया था कि एक सरपंच की कहानी है, इसमें गजलक्ष्मी की कहानी है, याद आया कि नहीं आया। इसी के अंदर से अगर आप देखोगे तो आपको शलभंजिका दिखती है। यू will find शलभंजिका जो सांची के स्तूप में डेकोरेट की गई थी। तो इसी को ही आप हाईलाइट कर सकते हो, या सांची में और भी आपको फोक मोटिव दिखते हैं। जैसे कि यहाँ सांची के अंदर ही आप समझने की कोशिश करोगे तो हाईलाइट किया गया है the siege of Kushinagar, Buddha's visit to Kapilavastu, Ashoka's visit to Ramagram and the Mahakavi Jataka monkey king की वार्ता। अगर आपको याद होगी तो स्टैंडर्ड सिक्स के एनसीईआरटी में एक बंदर की वार्ता है जो केरी की बात कर रहा है सर, है ना, मैंगो की बात कर रहा है सर, ठीक है। तो इन सब की कहानी आपको यहाँ से दिखेगी सर, है ना। बुद्ध के मदर को स्तूप के अंदर हाईलाइट किया गया है जहां उनको हाथी का सपना आ रहा है। तो ये सब नैरेटिव आर्ट का प्रकार है, आप इसके अंदर एग्जाम्पल के अंदर लिख सकते हो सर, ठीक है। तो नैरेटिव आर्ट हो गया जहां पे आप मल्टीपल बहुत सारी स्टोरीज को कार्विंग किया गया है। अब सीज ऑफ कुशीनगर का इंपॉर्टेंस क्या है, what is the significance of siege of Kushinagar. तो सीज ऑफ कुशीनगर एक ऐसा स्कल्पचर है जो सांची के अंदर मिलता है, और इसका इंपॉर्टेंस ये है कि जब बुद्ध का मृत्यु हुआ, when the Buddha passed away, तो बुद्ध के जितने भी फॉलोअर्स हुआ करते थे, all the followers of Buddha, वो लोग झगड़ पड़ते हैं, they will be fighting for the relics of Buddha कि भाई ये हम लेके जाएंगे, हम लेके जाएंगे, हम लेके जाएंगे। तो फिर अजातशत्रु करके राजा था, अगर आपको याद होगा, तो अजातशत्रु उनके ऊपर आक्रमण करता है। अजातशत्रु कहता है कि बुद्ध मेरे हैं, I actually own Buddha और फिर मैं इनको इनफैक्ट गवर्न करूंगा सर, समझे कि नहीं समझे। तो फिर ये बुद्ध कुशीनगर के ऊपर लड़ाई होती है सर बुद्ध की अस्थियों को देखने सर, ठीक है। तो उसकी कार्विंग लिखी गई। बुद्धा विजिट टू कपिला वस्तु। अब बुद्धा क्यों कपिला वस्तु गए थे? कपिला वस्तु इसके लिए गए थे क्योंकि बोधि बनने के बाद वो अपने घर पे गए होते हैं और वहाँ बहुत सारे उनके अनुयायी उनके साथ जुड़ेंगे, है ना। Ashoka's visit to Ramagrama stupa. Ramagram one of the earliest stupa हुआ करता था, वहां से अशोक ने अस्थियां निकाल के सांची और सब जगह पे डाली थी, है ना। तो all this folk motifs are actually highlighted in the Sanchi stupa, समझे कि नहीं समझे। तो आप देखिए कितनी सारी चीजें आ रही हैं। अब बुद्धिज्म के टीचिंग स्तूप के अंदर कहाँ कहाँ दिखते हैं, तो आप लिख सकते हो कि इन द त्रिछत्र ऑफ बुद्धिज्म, ये दिख रहा है ना त्रिछत्र, अगर आप देख रहे हो ये आपका त्रिछत्र है। In the Trichhatra of Buddhism the three ideals of Buddhism are highlighted, Buddha, Dhamma and Sangha. याद आया, ये तीन टीचिंग्स है, ये इसी को ही थ्री पिलर्स ऑफ बुद्धिज्म कहते हैं। सो, ये स्तूप के अंदर हाईलाइट किए गए in the form of Buddha, Dhamma and Sangha sir, ठीक है। अंडा जो है, ये जो अंडा दिख रहा है ना आपको यहाँ पे सर, है ना, कल मैंने आपको बताया था कि अंडा क्या है, एक हेमिस्फेरिकल डोम लाइक स्ट्रक्चर है। सो अंडा is the universe beyond the eternal cycle and how to attain nirvana, it is essential to sacrifice of the self, कि आप खुद के अंदर प्रयत्न करिए, वो अंडा दर्शाता है सर, ठीक है। उसके बाद आपको एक्सेस पिलर दिख रहा है, बीच में आपको एक यष्टि दिख रही है सर, ठीक है। यष्टि जो है it is signifying the axis connecting the heaven and the earth. तो बुद्ध कहते हैं कि हमको यहाँ पे मेहनत करनी है और इवेंचुअली मोक्ष प्राप्ति करना है। तो बुद्ध के टीचिंग्स है। हर्मिका अगर आप देखोगे तो दिस इज द हर्मिका, जो रेक्टेंगुलर बॉक्स है इसके ऊपर सर, है ना। It is the universe beyond this eternal cycle and how to attain nirvana is essential to the self sir, है ना। तो अंडा और हर्मिका ये दोनों की दोनों इनफैक्ट आपको निर्वाण प्राप्ति की बात बताते हैं। इनफैक्ट बुद्धिज्म के अंतर्गत ही आप देखोगे तो आपको चार तोरण दिखेंगे। ये कोई भी स्तूप होता है, इस स्तूप के एंट्रेंस पे तोरण है। ये तोरण क्या दर्शाता है? ये चारों दिशाओं में तोरण हाईलाइट किए गए। क्यों? क्योंकि ये तोरण के द्वारा बुद्ध बताना चाहते थे या उनके शिष्य बताना चाहते थे कि मेरे सिद्धांत सबके लिए खुले हैं, आप मेरे साथ मेरे संप्रदाय में आइए, आप मेरे साथ जुड़िए, हम आपको यहाँ पे वेलकम करते हैं सर, ठीक है। तो आप देखिए कि स्तूप ट्रेडिशंस में कितनी सारी चीज़ें निकल के आ रही हैं और यही सब की सब कहानी आप समझने की कोशिश करोगे तो फोक मोटिव के रूप में, नैरेटिव्स के रूप में, बुद्धिस्ट आइडियल्स के रूप में over a period of time in fact stupa के अंदर उभर के आई। इनफैक्ट स्तूप ट्रेडिशंस ने भारत के अंदर परंपरा की शुरुआत की, प्रदक्षिणा पथ की शुरुआत की। नई जनरेशन सीधे सीधे ये टीचिंग्स के साथ जुड़ पाती है और बुद्ध को इमोर्टलाइज करती है। तो स्तूप का बहुत इंपॉर्टेंस है। बुद्ध के सिद्धांतों को जिंदा रखा गया है, बुद्ध के जीवन के साथ बनी हुई जितनी भी घटनाएं हैं, जो भी वार्ता है, उसको अलाइव रखा गया है। और इन सब के बेसिस के ऊपर से हम लोग ये तो कह सकते हैं कि stupa traditions played its own part. The stupa traditions actually created the foundation for the further development of Buddhism in India sir, ठीक है। तो ये कंक्लूजन में लिख देंगे। तो आप देखिए, तो ये जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन में कुछ ज़्यादा रॉकेट साइंस था नहीं एक्चुअली सर, ठीक है। तो आपको इंट्रोडक्शन डालना है, बुद्धिज्म का ओरिजिन है, स्तूप का सिंबॉलिक इंपॉर्टेंस क्या है, सिग्निफिकेंस, और उसके बाद बॉडी पोर्शन में जाके पहला इसको हाईलाइट करोगे, दूसरा इसको हाईलाइट करोगे और तीसरा बुद्धिस्ट आइडियल्स को, है ना, कि स्तूप में कहाँ कहाँ दिखते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आंसर लिखा जा सकता है। This is how the answer can be written. ये तो एक हम कह सकते हैं कि एक मॉडल या एक मॉक आंसर टाइप था। खैर ये 2016 में पूछा गया है, this question was asked in 2016। तो इसमें से ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, है ना। तो मूलतः से आप कोई भी आर्ट फॉर्म देख रहे हो, है ना, मैं आपको ये चीज़ थंब रूल बता देता हूँ। आप कोई भी आर्ट फॉर्म देख रहे हो उसके पीछे की फिलोसफी आपको पता होनी चाहिए। You should know the philosophy behind that, है ना। क्योंकि से फॉर एग्जांपल आप पेंटिंग देख रहे हो, चलिए आप सर, ठीक है, आप पेंटिंग देख रहे हो सर, है ना, यहाँ पे एक व्यक्ति आ, मैं कहूँगा कि एक दुखी व्यक्ति को दर्शाया गया है। Here a person is highlighted in a very sorrowful condition sir, है ना, समझे कि नहीं समझे। तो आपको इसकी फिलोसफी पता होनी चाहिए कि ये क्या दर्शा रहा है, what is this thing shows, है ये हम्टी डम्टी बन गया है, मन की आंखों से देखोगे तो एक व्यक्ति है सर, ठीक है। अब ये आर्ट फॉर्म के अंतर्गत ये पेंटिंग है। अब what is this thing painting signifies, ये पेंटिंग के पीछे की फिलोसफी आप देखने की कोशिश करोगे तो हो सकता है कि this might be form of some kind of art, या ये कोई स्टोरी का पार्ट है सर, है ना, समझे कि नहीं समझे। ये स्टोरी के तहत ये आदमी जो है इसका ब्रेकअप हो गया है, इसके लिए बेचारा दुखी है, you never know that, है ना, समझ में आया कि नहीं आया। तो आपको आर्ट फॉर्म के पीछे की फिलोसफी पता होनी चाहिए। अगर आप पेंटिंग को देख के उसकी फिलोसफी को आइडेंटिफाई कर पाओगे तो आपको बेसिकली उसकी क्रक्स है वो पता चल जाएगी। तो स्तूप जो है ये कला का प्रकार है, architecture के रूप में आप देखोगे तो उसका इंपॉर्टेंस है और उसकी भी एक फिलोसफी है। ये फिलोसफी ही upsc ने पूछी है। इनफैक्ट 2020 के मेंस के अंदर भी उसने philosophical development in art and architecture को पूछा था। बहुत इंटरेस्टिंगली वो क्वेश्चन को भी आप अटेम्प्ट कर सकते हो। खैर, तो ये तो कहानी आपकी बुद्धिज्म के रिलेटेड थी। अब स्टोरी ये है कि स्तूप कहाँ कहाँ बने और ये स्तूप को कैसे डिस्कवर किया गया सर, ठीक है। तो कहानी ये है कि भारत में ये जो स्तूप ट्रेडिशन है ये करीबन 1837 के बाद बहुत प्रोमिनेंट के ऊपर आया, क्योंकि पहले क्या था कि ब्रिटिशर्स भारतीय कल्चर के तहत बुद्धिज्म को तो जानते थे, they were aware about Buddhism and Buddha, but ये स्तूप ट्रेडिशंस बहुत इलॉबरेटली उभर के 1837 के बाद। 1837 में होता क्या है कि आपका ये जो है ना जेम्स प्रिंसेप, ये जेम्स प्रिंसेप ने एक्चुअली अशोक के इंस्क्रिप्शंस को हाईलाइट कर दिया था और ये प्रिंसेप ही था जो इनफैक्ट पूरी दुनिया को वो है ना चिल्ला चिल्ला के बताता है कि भाई अशोक ने बहुत सारे जगह के ऊपर शिलालेख बनाए हैं, देवदासी जो है या देव देवम प्रियासी जो है या प्रियदर्शी जो है वही अपना अशोक है, वही सब कुछ है सर, ठीक है। तो इनके बेसिस के ऊपर बहुत सारी चीज़ें बनती है सर, ठीक है। तो यहाँ पे क्या बोला गया है, discovering the stupa the fate of Amravati and Sanchi. Amravati और सांची का क्या महत्व रहा है वो हाईलाइट यहाँ पे करने की कोशिश की गई है सर, ठीक है। अब आप देखिए इसके तोरण को देखिए, मैंने अभी आपको बताया कि ये तोरण के ऊपर आपको शल भंजिका दिख रही है, दिख रही है सर, है ना? Can you see the शल भंजिका ओवर हियर? मैं आपको हाईलाइट करके बता रहा हूँ सर, है ना। ये स्त्री दिख रही है, ये लटक के यूँ करके तोरण के ऊपर है सर, है ना। She is actually holding a branch of a tree. तो ये बहुत इंटरेस्टिंग है, ये लेटर एडिशन है सर, है ना। तो ओरिजिनल स्तूप के अंदर तो थे ही नहीं थे सर, है ना। चलिए, तो कहानी क्या चलती है, व्हाट इज द स्टोरी, ये स्तूप कब बनाए गए और ये स्तूप की स्टोरी क्या है सर, ठीक है। तो दो स्तूप की बात की गई, एक तो Amravati की और सांची की। अब देखिए सांची के स्तूप को महास्तूप कहते हैं, it is called as Mahastupa, और Amravati के स्तूप को कहा गया है महाचैत्य। याद रखेगा कि both the stupas are highlighted in different names. The Sanchi stupa is called as Mahastupa and the Amravati stupa is called as Mahachaitya sir, ठीक है। तो पहली चीज तो आपको ये क्लियर होनी चाहिए, you should know this thing clear कि इसका क्या इंपॉर्टेंस रहा है इन द स्तूप ट्रेडिशंस, है ना। अब देखिए ये स्तूप को कैसे बनवाया गया, इसके पीछे की कहानी, इसकी डिस्कवरीज की बात की गई है। क्वेश्चन आने की शक्यता कम है, पर एटलीस्ट हम लोग देख लेते हैं सर, ठीक है। तो each stupa has a history of its own, as we have just seen some of this histories of how they were built. अभी मैंने बताया कि कैसे बनते हैं स्तूप, है ना, प्लेटफॉर्म के ऊपर बना, वेदिका के ऊपर बनता है, फिर मेधी बनती है सर, ठीक है। But this are histories of discoveries as well, and let us now turn to some of this, है ना। In 1796 a local raja wanted to build a temple, stumbled upon the ruins of the stupa at Amravati. अब देखिए 1796 की बात है सर, है ना। Amravati के स्तूप के बारे में किसी को पता भी नहीं था। यहाँ का स्थानिक एक रूलर हुआ करता था एटीन सेंचुरी के ट्रांजिशन में, ये महाशय मंदिर बनाने की कोशिश कर रहे हैं और जब खोदकाम कर रहे थे तो उनको Amravati का स्तूप दिख गया सर, है ना। अब Amravati में ना वाइट मार्बल का यूज किया गया है। In the Amravati stupa, stupa we do get the instances of white marble being use, है ना, सफेद पत्थर से चीजें बनती है सर, ठीक है। अब ये भाई साहब ने क्या किया, जो Amravati का स्तूप है वो सांची के जितना प्रोमिनेंट नहीं है। एक्चुअली मैं आपको बता देता हूँ, सांची का जो स्तूप है ना वो प्रॉपर शेप में है, मतलब ये आपका इमेज है तो ये सांची का ही स्तूप है सर, है ना। This is the image of the Sanchi stupa only sir, ठीक है। एंड सांची का स्तूप प्रॉपर एक स्ट्रक्चर में है, वो टूटा नहीं है सर। पर Amravati का स्तूप टूट गया है, the Amravati stupa has actually been broken down. अब वो क्यों टूट गया है, तो बहुत सारे लोगों ने कंटिन्यूसली पॉलिटिकल चेंजेस हुए, कल्चरल चेंजेस हुए, लोगों ने ध्यान नहीं दिया, फिर वेदरिंग की इफेक्ट आती है, मल्टीपल चीज़ें आई सर, है ना, तो उसके कारण ये इश्यू क्रिएट हो गए सर, ठीक है। अब जो भी बचे कुछ रूइंस हुए थे, रूइंस का मतलब क्या है कि कोई ओरिजिनल स्तूप का पार्ट तो था नहीं, थोड़ा मोटा पत्थर का टुकड़ा था। अब इसने क्या किया, उसने ये जो स्टोन है वो सब के सब इनफैक्ट है ना over a period of time एक अलग जगह से यूज किया सर, ठीक है। So he decided to use the stone and thought there might be some treasure buried in what seemed to be a hill. उसको ये लग रहा था कि ये जो पत्थर है ये पत्थर के नीचे कुछ बहुत बड़ा खजाना है, क्योंकि इसके कारण ये architecture मिला है मुझे, तो ये architecture तो मुझे बहुत नायाब लग रहा है। मतलब आप देखिए ये सांची का तोरण है, वैसे ही Amravati के अंदर भी आपको बहुत सारे स्टोन के मॉन्यूमेंट्स मिल रहे थे सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो some years later the British official called as Colin Mackenzie visited the site. अब ये इंपॉर्टेंट है, नाम याद रखेगा सर, है ना।
कॉलिन मैकेंजी का इंपॉर्टेंस ये है कि ये Amravati के साथ भी जुड़ा हुआ है और भारत के अंदर एक डायनेस्टी थी विजयनगर डायनेस्टी, नाम सुना होगा सब लोगों ने सर। विजयनगर डायनेस्टी का डिस्कवरी भी ये करता है, ये याद रखेगा सर, है ना। कॉलिन मैकेंजी का इंपॉर्टेंस ये है कि he will be the one who will be discovering the Vijayanagar empire. Actually Vijayanagar empire भी वो दब गया था, no one was actually aware about कि यहाँ पे मिडिवल इंडिया में इतना भव्य और इतना शानदार, इंदा ज़बरदस्त जिंदाबाद वाला एक डायनेस्टी एग्जिस्ट किया करता था सर, है ना। तो विजयनगर डायनेस्टी मिला तो काफ़ी लोग खुश हो गए कि भाई साहब गजब की चीज़ें मिल रही है। खैर चलिए सर, ठीक है। तो मैकेंजी था जो Amravati को देखता है सर, है ना। So although he found several pieces of the sculpture and made detailed drawings of them, this reports were never published, है ना। तो Amravati के स्तूप के बारे में मैकेंजी ने बहुत सारी चीज़ें बनाई पर वो पब्लिश नहीं की जाती है सर, ठीक है। उसके बाद एक और ऑफिशियल का नाम दिया गया है, वॉल्टर इलियट का नाम सर, है ना। अब इसका नाम याद रखने की आवश्यकता नहीं है, मुझे नहीं लगता है, पर मैकेंजी का नाम आपको पूछा जा सकता है। जैसे अशोक में जेम्स प्रिंसेप का नाम ऑलरेडी पूछ दिया है कि भाई जेम्स प्रिंसेप का कंट्रीब्यूशन क्या था सर, ठीक है। तो उसी तौर के ऊपर मैकेंजी का नाम भी आपको पूछा जा सकता है। 1854 में वॉल्टर इलियट की बात की गई है। Walter Elliot the commissioner of Guntur visited Amravati and collected several sculpture and took them away to Madras. This came to be known as Elliot marbles after him. अब देखिए ये पोटेंशियल क्वेश्चन बन सकता है कि ये क्या है, what is this, है ना, ये क्या है, what do you mean by the term Elliot marbles in history. तो इलियट मार्बल्स और कुछ नहीं थे, Amravati के स्तूप के अंदर जो पत्थर निकल के आ रहे थे ना उस टाइम पे आंध्र प्रदेश के अंदर, तो ये Amravati एक्चुअली एक बच्चा कल कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ रहा था कि सर Amravati और अजंता एक है कि अलग है, तो याद रखेगा ये अलग है सर, ठीक है। Amravati में बुद्ध की जो मूर्तियां बनती है वो भी अलग डिजाइन से बनेगी। गांधार, Amravati, मथुरा, ये तीन अलग अलग सेक्शंस है जिनके आधारित आपकी मूर्ति कला का विकास हुआ है। You will find different different stone architecture will be emerging. तो उसकी अपनी प्रासंगिकता आपको दिखेगी, उसकी अपनी आपको एक महत्वता दिखती है। खैर, तो जो भी चीज़ें हैं you will find multiple things over here. And what do we see, हमको क्या देखने को मिल रहा है, ये कहानी वॉल्टर इलियट की है। वॉल्टर इलियट अपने पास लेके चले गए, कहाँ लेके गए? So he took it to Amravati sir, है ना। He also discovered the remains of the western gateway and came to the conclusion that the structure at the Amravati was one of the largest and most magnificent Buddhist stupas ever built, sir. समझे कि नहीं समझे, है ना। तो Amravati का जो स्तूप है इसके लिए उसको महाचैत्य कहा गया। मैंने अभी आपको बताया कि सांची के स्तूप को महास्तूप कहा गया है और Amravati के स्तूप को महाचैत्य कहा गया है। किसके द्वारा बना है? सातवाहन डायनेस्टी के द्वारा बना है। कब बना है? पोस्ट मौर्यन पीरियड के अंदर बना है। सातवाहन डायनेस्टी पैठन नाम की जगह या प्रतिष्ठान नाम की जगह से शासन चला रही होती है और उनके यहाँ पे ये नागार्जुन कोंडा और Amravati ये दोनों की दोनों जगह के ऊपर आपको स्तूप मिल जाता है सर, ठीक है। So by the 1850, some of the slabs of Amravati had begun to be taken to different places. The Asiatic Society of Bengal at Calcutta, to the India Office in Madras and some even to London, sir, है ना। तो बहुत सारे जो Amravati के पत्थर है वो कोई लेके चला गया। कहाँ लेके गया? कोई लंदन लेके गया, कोई मद्रास लेके गया। आप समझने की कोशिश करोगे तो कुछ कुछ स्तूप जो है पत्थर है सर, है ना, अंग्रेज अपने घर पे लेके गए। तो there many officials who took it for the gardens, अपने घरों के अंदर गार्डन को सजाने के लिए ये लोग लेके गए, क्योंकि क्योंकि इनके तो वो है ना कि जागीर हुआ करती थी, वैसी कंडीशन है सर, ठीक है। So it was not unusual to find the sculptures and adorning garden of the British administrators. तो आपको पता चलता है कि इनके घरों के अंदर आपको इस प्रकार के स्कल्पचर्स दिखेंगे। In fact any new officials in the area continue to remove sculptures from the site on the grounds that earlier officials had done the same. मतलब आप देखिए कि जैसे कोई नया बंदा कमिश्नर के रूप में, एसपी के रूप में, अलग अलग सरकारी मशीनरी के रूप में वहाँ पे जब पोस्टेड होता था, तो वो ऑफिशियल का एक ही काम था कि हमारे यहाँ पे जो धरोहर है, हेरिटेज है, उसको ये लोग निकाल के लेके घर पे लेके जाते थे और कहते थे कि देखो पुराने वाले ने भी किया है ना। भारत में भी ये चीज़ आपको देखने को मिलती है, even in India also we do get same kind of things, है ना। आपने देखा होगा कि बहुत सारे ऑफिशियल्स अपने पावर का मिसयूज़ करते हैं एट टाइम सर, है ना। ब्रिटिश काल में तो बहुत हो रहा था, even after independence also we do get instances कि ऑफिशियल्स जो थे वो पावर का अब्यूज़ करते हैं, पावर का मिसयूज़ करते हैं सर, ठीक है। तो ब्रिटिशर्स के समय पे तो ये चीज़ बहुत चली आ रही थी, अंग्रेज ब्लेम भी करते थे कि देखो वो मिस्टर एक्स लेके गए थे तो अब हमारी कहानी है, हम मिस्टर वाई है, हम भी लेके जाएंगे सर, है ना। तो इस तरह से हमको पता चल रहा है कि मल्टीपल लोग इनफैक्ट सांची के, Amravati के जितने भी इनफैक्ट है ना स्तूप है उसको लेके चले गए। एंड Amravati स्तूप जो है इसकी महत्व ये था कि ये सबसे प्योर, मतलब बहुत ही बढ़िया डिज़ाइन में था और क्यों डेकोरेटिव भी था, इसके अंदर डेकोरेशन सांची से टेन टाइम्स ज़्यादा हुआ करता था सर, ठीक है। तो this is how we see that Amravati का जो स्कल्पचर है सांची के जगह पे uh, काफ़ी डिस्टर्ब कंडीशन में मिला, वेर सांची का जो स्कल्पचर है वो ठीक मिलता है, मतलब उसमें डैमेज नहीं है, और आज की तारीख में भी उसको देखें तो हमको लगता है कि भाई नहीं, ये जगह को अभी बचा के रखा गया है सर, ठीक है। अब Amravati की बात क्या की गई है एनसीईआरटी के अंदर, इसको हम लोग देखते हैं आगे की लाइन में सर, ठीक है। One of the few men who had different point of view was an archaeologist called as H H Cole. अब देखिए कोल का नाम याद रखेगा कि he is the one who actually conservated and who actually work for the conservation of the Amravati stupa sir, ठीक है। He wrote, it seems to be a suicidal and indefensible policy to allow the country to be looted of the original works of ancient art. अब आप देखिए UPSC ने आपको एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है और क्वेश्चन में UPSC ने क्या पूछा था कि safeguarding the Indian heritage is need of the hour sir, ठीक है ना। UPSC ने एक बार क्वेश्चन पूछा हुआ है और क्वेश्चन के अंदर आपको ये डाला गया था कि safeguarding the Indian heritage is need of the hour sir, ठीक है ना, समझे कि नहीं समझे। तो आपको ये चीज़ पता होनी चाहिए कि इसके बेसिस के ऊपर से इनफैक्ट UPSC क्या कहना चाहता है। UPSC आपको ये बताना चाहता है कि भाई Indian Heritage को सेफगार्ड करना है वो हमारे लिए इनफैक्ट बहुत ज़रूरी है सर, है ना, समझे कि नहीं समझे। और इसके लिए upsc ने डायरेक्टली क्वेश्चन भी पूछ दिया है। आपको पूछा गया है कि भाई इंडिया के हेरिटेज को बचाना बहुत ही ज़रूरी है, अगर नहीं बचाएंगे तो बहुत सारी चीज़ें हमको यहाँ से मिल जाएगी सर, गेटिंग माय पॉइंट और नॉट, है ना। तो what do we see over here when we see the Amravati stupa? Amravati stupa के अंतर्गत एच एच कोल जैसे ऑफिशियल्स हाईलाइट कर रहे हैं कि इसका कंजर्वेशन को करने की बहुत आवश्यकता है। अगर हमने इसको कंजर्व नहीं किया तो it might be suicidal, it might be very much problematic as well, and in fact ये हम लोग को बहुत सारा इशू क्रिएट करवा सकता है सर, ठीक है। कोल जैसे लोग कहते हैं कि museum should have plaster cast facsimiles of this sculpture whereas the original should remain as where they have been found sir, समझे कि नहीं समझे, है ना। तो एच एच कोल जैसे लोग क्या कह रहे हैं कि भाई देखिए, अगर आपको कोई भी चीज़ों को बचानी है तो उसकी कॉपी बनाइए। अब कॉपी कैसे बनाते हैं, तो जैसे यहाँ पे एक इमेज है सर, है ना, क्या होता है, मैं आपको कॉपी बनाने की टेक्निक बताता हूँ कि नॉर्मली अगर जैसे ये इमेज है, अगर आपको इसको काट के लेके जाना है तो ये पूरा का पूरा मॉन्यूमेंट टूट जाएगा, ये पूरे गेट को उठा के आप अपने घर पे तो नहीं लेके जा पाओगे, म्यूजियम में नहीं लेके जा पाओगे, तो आपको इन सिटू कंजर्वेशन करना है इसको। तो एक तो आजू बाजू में आपको चीज़ें करनी पड़ेगी सर, ठीक है। दूसरी आप इसके अंदर क्या कर सकते हो, what you can do sir, है ना, इसकी प्लास्टर कास्टिंग कर दीजिए, मतलब इसके ऊपर प्लास्टर लगवाइए, और वो प्लास्टर ऑफ पेरिस आपने देखा होगा मोल्ड होता है सर, ठीक है, उससे आप सेफगार्ड करिए। तो म्यूजियम में रखना है तो ओरिजिनल को मत लेके जाइए, क्योंकि ओरिजिनल को जब आप इन सिटू से हटाते हो, anything that you remove it, uh, from the original position और द ओरिजिनल लोकेशन, it might be detrimental और इवेंचुअली हो सकता है कि वो टूट जाएगा सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो आपको ये बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर से पता होनी चाहिए कि किन किन तरह से यहाँ पे सांची के स्तूप की बात की गई है सर, ठीक है। So Cole did not succeed in convincing the authorities about the Amravati, although his plea for in situ preservation was adopted in the case of Sanchi. मतलब अमरावती का स्तूप तो अंग्रेज तोड़ के चले गए, सांची के स्तूप को ये बचा पाए सर, है ना। तो सांची का स्तूप आज की तारीख में आपको इंटैक्ट दिखता है, सांची का स्तूप आपको इंटैक्ट दिखता है, उसके पीछे का कारण इनका नाम याद रखेगा, अगर ये ना होते तो सांची का स्तूप भी अंग्रेज भारत के बाहर लेके चले गए होते सर, ठीक है ना। इसी के कारण आपको यहाँ पे लिखा गया है कि why did Sanchi survive while Amravati did not. क्या लिखा गया है, एनसीईआरटी भी बहुत इंटरेस्टिंगली आपको प्रश्न पूछ रहा है कि सांची बच पाया पर अमरावती नहीं बच पाया। उसके पीछे की कहानी यही है कि सांची की डिस्कवरी जो किस जिस तरह से की गई थी वो अलग तरह से थी, अमरावती की डिस्कवरी अलग तरह से होती है। अब आप देखिए क्या बोल रहा है सर, है ना। Perhaps Amravati was discovered before the scholars understood the value of the finds. अब आप देखिए अमरावती और सांची की डिस्कवरी देखिए सर, है ना, आप समझने की कोशिश करिए। अमरावती की डिस्कवरी कब हुई सर?
Amravati और सांची को भला हम लोग कंपेयर करेंगे तो when the discovery took place, है ना, पहला पॉइंट आप डिस्कवरी देखिए तो डिस्कवरी जब होती है वो 1796 के अंदर हो रही है सर, ठीक है। ये 1818 में मिलता है सर। अब 1796 के अंदर जब ये मिला तब इसका ऑब्जेक्टिव लोगों को पता नहीं था सर, है ना। तो people were not aware of the conservation, लोगों को नहीं पता था कि इसको कंजर्व करना चाहिए, इसको कैसे स्टोर करना चाहिए सर, ठीक है। But by the Sanchi time we do get instances कि लोगों के अंदर अवेयरनेस आ गई थी, लोगों को पता चल गया था कि यार ये जो जगह है उसको उसको कंजर्व करना पड़ेगा, उसको प्रोटेक्ट करना पड़ेगा, नहीं करेंगे तो अल्टीमेटली डिट्रीमेंटल हो जाएगा सर, ठीक है ना। तीसरा पॉइंट आप देखोगे तो over a period of time हमको ये भी चीज़ें मिल रही है कि Amravati का जो स्तूप है उसकी कंडीशन बहुत ही अलग मिलती है सर, है ना। Amravati का स्तूप कहाँ था? वो बरीड था सर, है ना। बरीड का मतलब क्या है? वो दफनाया हुआ था सर, है ना। और इसके अंदर आपको स्लैब्स मिल रहे थे अलग अलग प्रकार के, मतलब ऑलरेडी थोड़ा टूटा हुआ कंडीशन में था। सांची की कंडीशन इंटैक्ट हुआ करती थी और इसमें गेटवेज भी वैसे के वैसे इंटैक्ट हुआ करते थे। इसके जो आजू बाजू के गेटवेज थे ना, जिसे हम लोग तोरण कहते हैं, तो अंग्रेजों को भी ये चीज़ समझ में आ रही थी कि नहीं यार इसका स्टोर करना ज़रूरी है, इसको ये गेटवे को तोड़ देंगे तो इश्यू क्रिएट होगा सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। So this is how we see, है ना। तो ये क्या लिखा गया है कि Amravati was discovered before the scholars understood the value of the finds. लोगों को पता ही नहीं था कि इसको स्टोर करना चाहिए, इतना धरोहर है भारत का। अब ऐसे तो कितनी सारी धरोहर भारत के बाहर लेके गए होंगे, आप सोचिए how many things the British would have taken this thing out of India, Bharat के बाहर लेके उठा के लेके चले गए होंगे। We could not do anything, है ना। रियलिटी तो यही है ना दोस्त, आप समझिए कि इन सब बेसिस के ऊपर से हमको यही समझना है, we are suppose to understand कि हम कैसे अपनी धरोहर को स्टोर कर रहे हैं, how we are able to store it out, हम उसको कैसे कंजर्व कर रहे हैं सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो Amravati was discovered before the scholars could understood the value of the finds and realized how critical was it to preserve the things where they had found instead of removing them from the site, है ना। तो ये तो निकाल के लेके चले गए, कुछ लंदन गया, कुछ कलकत्ता गया, कुछ बॉम्बे गया, कुछ मद्रास गया, है ना, अपने घरों के गार्डन में लगवा दिया, बोले ये बालकनी बहुत बढ़िया, बोले ले लो सर, है ना, किसके बाप की जागीर है, है ना। तो ब्रिटिश काल में तो ऐसे बहुत सारे आर्ट फॉर्म्स के साथ ये हुआ। But when Sanchi was discovered in 1818, three of its four gateways were still intact, है ना, and the fourth one was lying on the spot which had fallen and the mound was in good condition. Even so, it was suggested that the gateway to be taken either in Paris or London. Finally, a number of factors helped to keep Sanchi as it was, and so it stands. Whereas the Mahachaitya at Amravati, Amravati का जो स्तूप है उसका नाम क्या है? महाचैत्य बोला गया। अभी मैंने आपको थोड़ी देर पहले बताया, सांची के स्तूप को महास्तूप कहते हैं। Is now just an insignificant little mound totally denuded of its former glory. आप समझने की कोशिश करिए कि भारत में ऐसे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स आपको धरोहर के दिखेंगे जो मूलतः से इंडिया के हेरिटेज को पूरी तरह से ख़त्म करवा दिया है सर। गेटिंग माय पॉइंट, है ना। आप देखने की कोशिश करिए कि मल्टीपल थिंग्स आर देयर, बहुत सारी चीज़ें हमको यहाँ से देखने को मिल रही है और इसको हमको कंजर्व करने की आवश्यकता है सर, ठीक है। तो conserving the Indian heritage is the need of the hour. UPSC ने एक क्वेश्चन पूछा था कि the conservation of the Indian heritage, भारतीय धरोहर को बचाना ये बहुत ही ज़रूरी है आज की तारीख में। अब इंडियन हेरिटेज में क्या क्या प्रॉब्लम चल रहे हैं, व्हाट आर द प्रॉब्लम्स, है ना। धरोहर जिसे कहते, किसे कहते हैं, हमारी धरोहर, हम कहते हैं ना हमारी धरोहर, आपकी धरोहर, है ना, ये क्या है सर, ठीक है। तो इंडियन हेरिटेज की जब हम लोग बात करेंगे, when we try to understand the story of Indian heritage, आपको पॉइंट पता होना चाहिए इंडियन हेरिटेज के अंदर कौन सी कौन सी चीज़ें आ सकती है सर, ठीक है। उसमें आपके आ गए से फॉर एग्जांपल architecture, architecture के साथ आप देखोगे तो स्कल्पचर, मूर्ति कला आ गई सर, है ना, उसको कंजर्व करने की बहुत आवश्यकता है। Then we can see paintings, हमारी धरोहर है ना, सब कुछ आ जाता है सर। हमारा लिटरेचर, लिटरेचर में आप देखोगे मैन्यूस्क्रिप्ट्स, समझ में आया कि नहीं आया। मैन्यूस्क्रिप्ट्स की जब हम लोग बात करेंगे तो अलग अलग प्रकार की साहित्य प्राचीन भारत में लिखी गई थी सर, है ना, उसको भी बचाने की आवश्यकता है। हम बहुत अलग अलग प्रकार के हैंडीक्राफ्ट बनाते हैं सर, ठीक है। इनफैक्ट हमारे रिलीजियस प्रैक्टिसेस है, हमारी जो कल्चरल है पूरा का पूरा सर, है ना, और इसके अंतर्गत हम लोग कल्चरल ट्रेडिशंस की जब बात करेंगे तो ये भी हमारी धरोहर है, उसको भी कंजर्व करने की आवश्यकता है। बट ओवरऑल हेरिटेज के अंदर ये सब चीज़ें बहुत आती है ना, architecture, स्कल्पचर, पेंटिंग्स, हैंडीक्राफ्ट की कहानी है, मैन्यूस्क्रिप्ट्स है, उसको बचाने की बहुत आवश्यकता है आज की तारीख में। अब इंडिया का हेरिटेज, भारत की जो धरोहर है, हमारा धरोहर है, हमारे बाप दादाओं की जो जागीर है, उनके विचार है, उसको बचाने के क्यों आवश्यकता पड़ गई आज की तारीख में, है ना। तो ब्रिटिशर्स बहुत सारी चीज़ें लेके गए, तो Indian heritage is actually facing multiple problems, है ना। तो we find there are multiple problems which are being faced, problems in heritage conservation. आप देखने की कोशिश करोगे तो आपको पांच छह प्रॉब्लम्स दिखेंगे। You will find multiple problems जो इनफैक्ट आज की तारीख में इंडिया के हेरिटेज कंजर्वेशन में प्रॉब्लम आ रहा है सर, ठीक है। पहले तो आप देखोगे तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम है वो है थेफ्ट का प्रॉब्लम, है ना, कि लोगों को कुछ ओपन स्पेस मिलती है, चोरी करके लेके चले जाते हैं सर, है ना। और ये चोरी करके इवेंचुअली क्या करते हैं, स्मगलिंग करते हैं सर, ठीक है। और ये स्मगलिंग करके क्या होता है, फॉरेन के ऑक्शन सेंटर्स में बेचा जाता है। तो you will find foreign auctions के अंदर हमारी चीज़ हमको चिपकाई जाती है। अब बीच में टीपू सुल्तान की तलवार लंदन में कहीं बेच रहे थे सर, ठीक है। या आप देखने की कोशिश करोगे तो अभी एक गणेशन की एक मूर्ति मिली है, मतलब नटराज की एक मूर्ति, गुर्जर प्रतिहार के समय की मूर्ति है, गुर्जर प्रतिहार की, उसको भारत लाए, अभी लाया गया है सर, ठीक है। तो ऐसे बहुत सारे आपको थेफ्ट और स्मगलिंग का केस दिखेगा। इनफैक्ट इंडिया के हेरिटेज में जितने भी स्कल्पचर्स है, पेंटिंग्स है, अलग अलग प्रकार की ब्रॉन्ज की मूर्तियाँ है, पत्थर की मूर्तियाँ हैं, architecture के अंदर रिलीफ आर्ट का एक प्रकार था, वो सब उठा के ये लोग बाहर लेके चले गए और फॉरेन में बेचते हैं सर, है ना, बड़े बड़े thousands and lakhs and lakhs of dollars के अंतर्गत सर, ठीक है। तो आपको बहुत सारी केसेस दिखेंगे आपको, ये स्मगलिंग और थेफ्ट ये दोनों के दोनों कोरिलेट होते हैं, क्योंकि यहाँ से जब चोरी होता है ना दोस्त, तो वो डायरेक्टली स्मगलिंग करके अब्रॉड ले लिया जाता है सर, है ना, बाहर के देशों में ही ये बेच दिया, क्योंकि इंडिया में तो क्या है, ये आर्ट फॉर्म की उतनी वैल्यू नहीं होगी, क्योंकि हम लोग को तो क्या है कि हर चार रास्ते के ऊपर मिल जाता है सर। I still remember, मैं कुछ सालों पहले कहीं विदेश में था, I was travelling, और फिर वहाँ पे uh, uh, जो गाइड थे हमारे, उन्होंने हमको बताया कि ये जो जगह है, ये जगह 200 साल पुरानी है। अब मेरे साथ बहुत सारे फॉरेनर्स थे, गोरे लोग थे, यूरोपियंस ही थे, तो उन लोगों को 200 साल की बहुत वैल्यू थी। तो वो लोग ने फ़ोटो खींचना शुरू कर दिया, ये खींचा, वो खींचा, फला खींचा। अब मैं खड़ा खड़ा देख रहा था, तो मेरे साथ एक बंदा था, वो बोले, बोलता है कि don't you find astonishing, this is two three hundred years old. मैंने बोला you come to India, we have got four thousand year old properties. हमारे यहाँ चार हज़ार साल पुरानी पुरानी हड़प्पीय सभ्यता की प्रॉपर्टी मिलती है और लोग वहाँ पे पिचकारी मारते हैं पान की सर, है ना? समझे कि नहीं समझे? क्योंकि हम लोग क्या है कि ये जो धरोहर है सर हमारा, जो मतलब है ना, people take it for granted, समझे कि नहीं समझे? तो Indian Heritage कंजर्वेशन में एक तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है, वो है लैक ऑफ अवेयरनेस का, और लोग जो है वो अवेयर नहीं है कि कितनी पुरानी चीज़ें हैं सर, ठीक है। और अवेयरनेस नहीं होता तो उसको लेके फिर आप देखोगे तो मेंटेनेंस का बहुत बड़ा प्रॉब्लम आ रहा है सर, है ना, मेंटेनेंस का प्रॉब्लम आ रहा है, लोग ट्रेसपास कर देते हैं। ट्रेसपासिंग समझ में आ रहा है सर, एक पुरानी प्रॉपर्टी है उसको बेसिकली उसको तोड़ देंगे या उसके अंदर से पास ऑन होके चले जाएंगे सर, बहुत सारे इश्यूज क्रिएट करवाते हैं सर, ठीक है। तो lack of awareness in the Indian masses. In fact आप देखिए कि उसकी मेंटेनेंस को बहुत सारा प्रॉब्लम हो रहा है, है ना। जैसे अभी बीच में लाल किला को लेके आपने देखा होगा, लाल किला रिसेंटली गवर्नमेंट ने फिर प्राइवेट ग्रुप को दिया कि भाई आप उसका मेंटेनेंस करिएगा सर, ठीक है। तो Indian people are actually not aware, है ना, they take it for granted. In fact आप देखिए the problems in heritage conservation, इसमें people take it for granted कि भाई है तो है सर, है ना, हमारे यहाँ पे तो ऐसे बहुत सारे मॉन्यूमेंट्स मिल जाते हैं, क्योंकि इंडिया क्या है, it's a place of rich civilization. Europe में तो क्या आप देखोगे, अमेरिका के अंदर देखो, अमेरिका के 300 साल की इतिहास है, है ना, 1776 से history लिखने उनकी शुरुआत हुई है, क्योंकि वहाँ से अमेरिका की क्रांति की शुरुआत हुई और उसके बाद कुछ मिलता ही नहीं है सर, गेटिंग my point, है ना। तो कहानी क्या है, वी सी that एक तो थेफ्ट बहुत है, स्मगलिंग बहुत है, उसको प्रोटेक्ट नहीं किया जा रहा है, उसके लिए कोई प्रोटेक्शन की पॉलिसी हमारे पास नहीं है सर, ठीक है। दूसरा, लोग अवेयरनेस नहीं है और लोग ग्रांटेड ले लेते हैं सर हेरिटेज कंजर्वेशन में कि भाई चल रहा है तो चल रहा है, क्या फ़र्क पड़ता है सर, ठीक है। तो ये दो तीन आपके मेजर प्रॉब्लम्स है। इसके सिवाय हेरिटेज कंजर्वेशन की जब हम लोग बात करेंगे, when we try to understand the heritage conservation, तो आप इसके अंदर लिख सकते हो वो है अनरेगुलेटेड टूरिज्म सर, है ना। अनरेगुलेटेड टूरिज्म का मतलब क्या है, आप देखोगे तो टूरिज्म को लेके यहाँ पे कोई पॉलिसी डायरेक्टली नहीं मिलेगी। एट टाइम्स ऐसे मैं कहूँगा कि ओल्ड मॉन्यूमेंट्स है जहाँ पे बहुत मिनिमम लोगों की जाने की आवश्यकता है, लोग ढेरों की संख्या में चले जाते हैं और फिर उसको डिस्टर्ब करते हैं। अब जैसे आप देखोगे हम्पी के अंदर हुआ था, हम्पी में म्यूजिकल पिलर्स आपको मिलते हैं। म्यूजिकल पिलर समझ में आता है, वो ड्रम बता है, है ना, मतलब ड्रम कहाँ, वो पिलर्स को मारता है तो नाद बजता है सर, है ना। तो बेसिकली एक साउंड प्रोड्यूस होता है। तो बीच में किसी ने हम्पी के वो पिलर्स को तोड़ दिया सर, है ना। तोड़ने का मतलब है कि उसके ऊपर जोर से तीन चार नगारे बजाए तो वो टूट गया सर, है ना, थोड़ी मार के। तो ये बहुत सारा प्रॉब्लम्स है सर, है ना। इनफैक्ट इंडिया में जो इंस्टीट्यूशन है, इंस्टीट्यूशन है हेरिटेज मैनेजमेंट को लेके, वो कौन सा इंस्टीट्यूशन है, वो है archaeological survey of India sir, ठीक है। और आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के पीछे मटेरियलिस्टिक मतलब फाइनेंशियल जो प्रॉब्लम्स है बहुत सारे हैं। इसके पास बहुत ही लिमिटेड सोर्सेज अवेलेबल होते हैं और भारत में हेरिटेज की संख्या देखोगे तो कितनी सारी है, how many number of heritage is there in India sir, है ना। तो आप थक जाओगे उसको काउंट करते करते, पर हेरिटेज कम नहीं होगा सर, ठीक है। तो इश्यू ये हो रहा है कि यहाँ पे मेंटेनेंस नहीं है इंस्टीट्यूशन में। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया एकमात्र संस्था है, अब ये लिमिटेड मॉन्यूमेंट्स को कंजर्व करती है, it actually conserve limited number of monuments in the country. अब जैसे सांची का स्तूप है, अमरावती का स्तूप है, पर इसके अलावा और भी मॉन्यूमेंट्स आपको दिखेंगे ना sir, you will find multiple monuments as well. तो इसके प्रोटेक्शन की भी आवश्यकता आपको करनी पड़ेगी, इसका उसका भी ध्यान रखना पड़ेगा सर, ठीक है। तो वो नहीं हो रहा है। अनरेगुलेटेड टूरिज्म आपको दिखेगा, थेफ्ट स्मगलिंग का है, लैक ऑफ अवेयरनेस है, people are taking for granted, एक कारण आप इसके अंदर लिख सकते हो। फाइनेंशियल प्रॉब्लम इसके अंदर आप लिख सकते हो, फाइनेंशियल प्रॉब्लम सर, है ना, फाइनेंशियल इशू है ना। फाइनेंशियल इशू क्यों हो रहा है? क्योंकि ये जितने भी हेरिटेज स्ट्रक्चर्स है वो काफ़ी पुराने हैं। अब देखिए काफ़ी राजाओं के पास अपने महल है, काफ़ी राजाओं के पास बहुत सारी प्रॉपर्टीज होती है, but they are not able to conserve it up, वो कंजर्व नहीं कर पा रहे हैं सर, है ना, क्योंकि बहुत गिने चुने इनके पास पैसे होते हैं सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो कहानी ये है कि वी नीड टू सी कि इनको भी हमको ये प्रॉब्लम्स को टैकल करने की आवश्यकता होनी चाहिए सर, ठीक है। नहीं होगा तो बहुत सारा प्रॉब्लम होगा। इनफैक्ट ये जो म्यूजियम है, ये म्यूजियम को लेके लोगों के अंदर अवेयरनेस नहीं है। मैंने आपको बताया कि इंडिया में हेरिटेज साइट्स हो गई, उसके रिलेटेड म्यूजियम हो गया, मतलब इंफ्रास्ट्रक्चर होना चाहिए, वो इंफ्रास्ट्रक्चर का अभाव देखने को मिलता है। We do get very less number of museum and infrastructure in the country sir, है ना। आप देखिए वॉशिंगटन चले जाइए, मतलब अमेरिका की राजधानी है, या आप यूरोप में चले जाइए, बेल्जियम में ब्रसेल्स है, ब्रसेल्स के अंदर करीबन सौ से ज़्यादा म्यूजियम है, छोटे बड़े मिला के।
खाली ब्रसेल्स नाम के सिटी की मैं बात कर रहा हूँ सर, है ना। And it will take और almost two three four days to visit all the museums, है ना। उसमें अलग अलग प्रकार के म्यूजियम्स मिलते हैं, तो उससे क्या होता है कि हेरिटेज कंजर्व होता है और एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन पास ऑन होता है। भारत में ये नहीं हो पा रहा है। Amravati के स्तूप से हम लोग लिंकअप कर रहे हैं। एक्चुअली आपको ये चीज़ें आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ कि आप हेरिटेज कंजर्वेशन को एक मैक्रो पिक्चर में देखिए सर, है ना, कि आप खाली और खाली ये मत देखिए कि भाई स्तूप architecture का इंपॉर्टेंस है और हेरिटेज कंजर्वेशन में कैसे कैसे लिंकअप किया जा रहा है सर, ठीक है। तो फाइनेंशियल प्रॉब्लम है, म्यूजियम नहीं है, इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है, अनरेगुलेटेड है, इंस्टीट्यूशन में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया एकमात्र काम कर रहा है, उसके अंदर चोरी बहुत हो रही है, स्मगलिंग बहुत होता है, अब्रॉड में बेचा जाता है सर, है ना। इनफैक्ट डुप्लीकेशन आपको दिखेगा, है ना, बहुत सारा डुप्लीकेशन दिखता है। भारत के पेंटिंग्स को भारत के लोगों को चिपका दिया जाता है उसके डुप्लीकेट बना के सर, है ना। तो जैसे ये मोनालिसा आपने देखा होगा, एक पेंटिंग है यूरोप के अंदर सर, तो painting is part of the heritage part of family sir, ठीक है। तो उसका बहुत सारा आपको डुप्लीकेशन देखने को मिलेगा सर, ठीक है। इनफैक्ट ये डुप्लीकेशन के कारण क्या होता है कि ओरिजिनल आर्ट फॉर्म लॉस्ट हो गया है। लॉस्ट होने का मतलब है कि people are not able to see कि भाई ओरिजिनल जो मूर्ति थी या ओरिजिनल पेंटिंग था वो कहाँ पे चला गया, where it is gone sir, ठीक है। तो उसको भी आवश्यक करने की ज़रूरत है सर, ठीक है। इसके साथ साथ आप देखोगे तो मॉन्यूमेंट्स जितने भी है, जितने भी आर्कियोलॉजिकल आर्कियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट्स है, उसके अंदर बहुत सारा मैं कहूँगा कि रिनोवेशन हुआ है सर, है ना। आर्कियोलॉजिकल मॉन्यूमेंट्स के अंतर्गत उसकी डिज़ाइन चेंज हो गई है सर, है ना। And people have change the design. In fact उसके अंदर आप देखोगे एंक्रोचमेंट हो रहा है। अब मैं बीच में जयपुर गया था, जयपुर के अंदर जो फोर्ट है, फोर्ट के अंदर आई हैड सीन एंक्रोचमेंट, है ना। लोग इनफैक्ट एंक्रोच कर रहे हैं जगह को बीच में से और दुकान खोल के बैठे हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं, तो उसकी डिज़ाइन बदल रहे हो। अब जब उसकी डिज़ाइन बदलते हो तो उसका जो ओरिजिनल सार है वो चला जाता है। तो लोग बाहर लेके गए हैं, लोग उसके अंदर ही इंटरनल चेंजेस कर रहे हैं, उसकी जो ओरिजिनल इनफैक्ट डिज़ाइन की जो फीलिंग है वो पूरी तरह से बदलने की कोशिश कर रहे हैं सर, गेटिंग माय पॉइंट, है ना। तो उसको आवश्यक करने की ज़रूरत है और हेरिटेज मैनेजमेंट करोगे तो इससे बहुत फ़ायदा होगा सर, है ना। आप देखने की कोशिश करिए कि अगर आपने हेरिटेज को कंजर्व कर दिया है, अगर आपने हेरिटेज कंजर्वेशन किया है तो this will lead to a great advantage sir, है ना। इसके पॉजिटिव्स कितने सारे हैं सर, ठीक है। जॉब्स क्रिएट होगी, समझ में आया, इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट होगा सर। आप यहाँ पे एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन से तीसरी जनरेशन और चौथी जनरेशन, मैं तो कहूँगा कि जेन नेक्स्ट तक आप यहाँ पे अपनी जो history है वो पास ऑन कर रहे हो सर। आप अपना इतिहास पास ऑन कर रहे हो and people are getting aware about हमारी इतिहास क्या हुआ कर रहा था सर, ठीक है। इनफैक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करने से ओवरऑल इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ बहुत चलती है सर, है ना। और हम लोग कह सकते हैं कि टूरिज्म का जो पोटेंशियल है वो बहुत ही हेल्पफुल होगा। अब आप देखिए tourism plays a very important role in the GDP of a country sir, है ना। तो आप ये सांची के स्तूप की बात कर दीजिए, Amravati के स्तूप की बात कर दीजिए, उसका आपको इंपॉर्टेंस दिख जाएगा कि उनको अगर हम लोग कंजर्व कर रहे हैं, उसको प्रोटेक्ट कर रहे हैं, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें होती है सर, ठीक है। इनफैक्ट ह्यूमंस जो है ना, ह्यूमंस जो है उसकी कनेक्टिविटी बहुत बढ़ती है अपने कल्चर के साथ, है ना। और जो भी लोकल पीपल है, लोकल पीपल है, वो लोकल पीपल को ही आप जॉब के अंदर रखिए और इनकी कनेक्टिविटी बहुत बढ़ जाएगी कि भाई हाँ हमारी धरोहर है, हमको इसको प्रोटेक्ट करना है, है ना। बीच में आप देखा होगा ये फिल्मों के एक्टर्स की ऐड आया करती थी सर, है ना, कि उसको कंजर्वेशन के लिए तो हाईलाइट किया गया था। तो we do get multiple instances, हमको बहुत सारे इंस्टेंसेस यहाँ पे हेरिटेज के अंदर से कंजर्व करने की आवश्यकता है और इंफ्रास्ट्रक्चर ओवरऑल डेवलप होगा तो काफ़ी फ़ायदा होगा। भारत के अंदर इनफैक्ट हेरिटेज मैनेजमेंट को लेके जब हम लोग बात करेंगे तो इंस्टीट्यूशंस बनाने की अभी इशू चल रहे हैं। इनफैक्ट जब हम लोग बात करेंगे तो भारत में कानून जो है बहुत लिमिटेड है, मतलब आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया का एक कानून है या एंटीक्विटीज़ का एक एक्ट है, एंटीक्विटीज़ एक्ट है। अगर आप कोई ऐसी धरोहर लेके जा रहे हो इलीगल है तो एंटीक्विटी एक्ट के तहत आपके ऊपर कार्यवाही हो सकती है सर, ठीक है, है ना। या आप देखोगे तो ट्रेजर्स एक्ट है, ट्रेजर्स एक्ट का मतलब कि आपके पास अगर कोई ऐसा खजाना है जो हेरिटेज के रूप में ज़रूरी है तो उसको आपको कंजर्व करने की आवश्यकता है, बट लीगल रिफॉर्म्स लाने की भी आवश्यकता है। जिस दिन भारत लीगल रिफॉर्म्स लाएगा, जिस दिन अवेयरनेस लाएगा, तो इन सिटू और एक्स सिटू दोनों प्रकार की कंजर्वेशन हो पाएगी सर, ठीक है, है ना। इनफैक्ट आप समझने की कोशिश करिए, ये हेरिटेज कंजर्वेशन में दो प्रकार के इश्यूज आते हैं, एक इन सिटू कंजर्वेशन होती है और एक एक्स सिटू होती है। इन सिटू मतलब जहाँ पे मॉन्यूमेंट है उसको वहाँ पे कंजर्व करना है। दूसरा है कि मॉन्यूमेंट को वहीं कहीं से उठा के लेके आओ और लेबोरेटरी में, म्यूजियम में कंजर्व करो, है ना। तो ये कोई जानवर तो है नहीं कि जंगल से लेके आए और गुफा में आ, क्या कहते हैं जू के अंदर बिठा दिया सर, है ना। तो इनको कंजर्व करने के लिए आपको इन सिटू करने की आवश्यकता है, एक्सपर्ट्स की ज़रूरत है, आपको पब्लिक के साथ और जितने भी नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, एक्सपर्ट बॉडीज़ है, उनकी मदद लेने की आवश्यकता है, तब जाके आपका हेरिटेज कंजर्वेशन होगा। खैर, तो ये हेरिटेज कंजर्वेशन की बहुत आवश्यकता आपको दिखेगी। ये हेरिटेज कंजर्वेशन मैं आपको क्यों पढ़ा रहा था, क्योंकि Amravati स्तूप है, we have actually lost the Amravati stupa, है ना, हमने इसको घुमा दिया है। क्यों घुमाया है Amravati स्तूप को? क्योंकि इसके हेरिटेज को हम लोग कंजर्व नहीं कर पाए हैं। The heritage conservation we have actually lost in the Amravati, but in the Sanchi Stupa, in the Sanchi Stupa we are getting as it is, हमको एक्चुअल कंडीशन में दिखता है तो अच्छी बात है सांची का स्तूप मिलता है, पर ऐसे बहुत सारे स्तूप, ऐसे बहुत सारे monuments over a period of time Bharat से गायब हो गए, अंग्रेज़ लेके गए, कुछ और लोग लेके गए, but over a period of time India की जो आइडेंटिटी है, जो इंडिया की धरोहर है, उसके ऊपर बहुत प्रश्न आया। खैर, तो ये कहानी थी आपकी Amravati और सांची के स्तूप की कि इनका क्या हुआ। तो Amravati में तो कुछ नहीं मिलता है, सांची में काफ़ी सारी चीज़ें हमको मिल जाती है सर, ठीक है ना। तो याद रखेगा, Amravati को महाचैत्य, सांची को महास्तूप कहते हैं। तो ऐसी कहानी थी आपके स्तूप architecture की। अब बुद्धिज़्म में जब बुद्ध का मृत्यु हुआ और जब स्तूप बन रहे थे तो बहुत सारे संप्रदाय बने, और यही संप्रदायों के अंतर्गत over period of time Mahayana और हीनयान जैसे संप्रदाय उभर के आएंगे। अब ये जो महायान हीनयान का जो डेवलपमेंट है उसको हम लोग नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे और उसके बाद बुद्धिज़्म को कंक्लूड करेंगे सर, ठीक है। आज के session को इतना ही रखते हैं। Let us conclude the session today, क्योंकि आज के session में हमने काफ़ी सारी चीज़ें डिस्कस की है। We have discussed multiple things in detail, और फिर मैंने आपको हेरिटेज कंजर्वेशन में भी लेके गया, क्योंकि Amravati स्तूप जो है it's a prime example of failure of heritage conservation. जब आप अपनी धरोहर को नहीं बचा पाते हो तो क्या होता है, वो चीज़ Amravati के स्तूप ने हमको सिखाई है। खैर, तो इन सब पॉइंट्स को आपको मेन मेन पता होना चाहिए कि क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है। आज के session को यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। Please like, share and subscribe to this platform. अगर आपको हमारे सेशंस पसंद आ रहे हैं तो you are most welcome to join us on the Unacademy platform. I can say it is the biggest education revolution in the country. Top most educators, मेरे क्लासेस आप लाइव में अटेंड कर पाओगे। आपको कुछ नहीं करना है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक अवेलेबल है और Subscription लीजिए। इनफैक्ट Subscription नहीं भी लेना है तो मेरे स्पेशल क्लासेस देखिएगा, उसमें कॉन्स्टिट्यूशनल history, इंडिया का पास्ट, कांग्रेस के सेशंस, गवर्नर जनरल्स के ऊपर मैंने मल्टीपल टॉपिक्स को पढ़ाया है, ठीक है। और आप इसको अटेंड कर सकते हो, make the maximum out of it, है ना। तो आज यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। ये कोड को ज़रूर से यूज़ करिएगा to get the Subscription and get 10% off on the fees as well, है ना। तो आज यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। Like, share and subscribe to this platform. I will see you in the next session. Till then keep studying. All the best. God bless you and Jai Hind.